नमस्कार दोस्तों तो आज हम बात करेंगे antiseptic, disinfectant, bactericide, bacteriostatics, preservatives. ये क्या है, इन सब के क्या मायने हैं, इन सब के क्या डेफिनेशन है, बहुत ही सरल भाषा हिंदी में आप सभी को समझाने वाला हूँ। सो antiseptic क्या है? कोई ऐसा एजेंट जो कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के ग्रोथ को रोकता है या फिर पूरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देता है अगर हम उसको लगाते हैं लिविंग टिश्यूज़ पे। जैसे कि हम अपने दिनचर्या में यूज़ करते हैं antiseptic क्रीम्स, लोशंस या फिर सैनिटाइज़र, तो उसको हम जब भी लगाते हैं लिविंग टिश्यूज़ पे तो क्या होता है, उस एरिया में वो क्या करता है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का जो ग्रोथ होता है उसको किल करता है। तो इसी को क्या बोलते हैं, antiseptic बोलते हैं। सो antiseptic और disinfectant में बहुत कन्फ्यूजन होती है लोगों को। सो antiseptic और disinfectant में क्या डिफरेंस होता है? antiseptic जो है लिविंग टिश्यूज़ पर लगाया जाता है। जैसे कि हम मनुष्य हैं तो हमारी त्वचा पे एंटीसेप्टिक्स को हम लगा सकते हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का ग्रोथ नहीं होने देगा या डिस्ट्रॉय कर देगा। Disinfectant क्या करता है, वो भी इसी तरह के माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के ग्रोथ को डिस्ट्रॉय करता है या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को ग्रो ही नहीं होने देता, लेकिन उसको नॉन लिविंग टिश्यूज़ या फिर non living objects, inanimate objects पे लगाया जाता है। सो, उसको हम लिविंग टिश्यूज़ पर लगा सकते हैं, इसको लिविंग टिश्यूज़ पर नहीं लगा सकते। यही मेन डिफरेंस होता है। सो, आगे हम जानेंगे disinfectant का क्या डेफिनेशन है। सो, disinfectant होता है वो एजेंट जो कि बैक्टीरियाज के ग्रोथ को प्रिवेंट करता है या डिस्ट्रॉय करता है, लेकिन जब उसको इनएनिमेट ऑब्जेक्ट या फिर नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स पे लगाया जाता है, जैसे कि फ्लोर क्लीनिंग वगैरह के लिए हम जब यूज़ करते हैं तो वहाँ पे वो वही काम करता है जो antiseptic एक लिविंग ऑर्गेनिजम्स या लिविंग टिश्यूज़ पे जो काम करता है। तो आगे हम बात करेंगे bactericides के बारे में। तो bactericides क्या होते हैं? वो एजेंट्स जो कि बैक्टीरिया को किल करते हैं उसे बोलते हैं bactericides. तो bactericides हम ज़्यादातर कहाँ यूज़ करते हैं? खेतों में हम जो फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं, कीटनाशक यूज़ करते हैं, उसमें bactericides का ज़्यादा यूज़ किया जाता है, जो हम बैक्टीरिया को किल करने में काम आता है। लेकिन bacteriostatics क्या होता है? वो एजेंट जो कि बैक्टीरिया के ग्रोथ को कम करते हैं या फिर प्रिवेंट करते हैं, बैक्टीरिया की ग्रोथ को प्रिवेंट करते हैं, उसको मारते नहीं हैं, उसको बोलते हैं bacteriostatics. तो यही डिफरेंस होता है। बैक्टीरियासाइड क्या करता है? किल करता है बैक्टीरिया को। bacteriostatics क्या करता है? उसके ग्रोथ को प्रिवेंट करता है। तो यही डिफरेंस होता है bacteriocides और bacteriostatics में। हम लास्ट में बात करेंगे preservatives. प्रिजर्वेटिव क्या होता है? प्रिजर्वेटिव एक एजेंट होता है, जब भी किसको हम किसी भी प्रिपरेशन में डालते हैं, चाहे वो फार्मास्यूटिकल प्रिपरेशन हो, मेडिकल प्रिपरेशन हो या फिर कोई भी अन्य चीज़ हो जहाँ पे हम प्रिजर्वेटिव का यूज़ कर रहे हैं, तो वो क्या करता है, माइक्रोबियल ग्रोथ को प्रिवेंट करता है या फिर जो बायोलॉजिकल डिस्ट्रक्शन होता है, जिस भी चीज़ में हमने इसको डाला है वो बायोलॉजिकल डिस्ट्रक्शन नहीं होने देता है। वो जैसा उसका टेस्ट है, जो उसका एक्शन है प्रोडक्ट का जिसमें प्रिजर्वेटिव को डाला गया है, उसको मेंटेन रखने का काम करता है प्रिजर्वेटिव। तो आशा करता हूँ जितनी भी मैंने इसमें आपको चीज़ें बताई हैं, antiseptic, disinfectant, bactericide, bacteriostatics और प्रिजर्वेटिव के बारे में, आप सभी को अच्छे से समझ में आ गई है। अगर आप इसी तरह के वीडियोस आगे भी देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो लाइक का बटन दबाइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। टिल then take care, धन्यवाद।